नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे kashmiri dum aloo। इसके लिए हमें छोटे साइज़ के आलू चाहिए, 250 ग्राम से 300 ग्राम है ये। एक सीटी कुकर में आप इसे कर लीजिए, ये सॉफ्ट हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा। इसके बाद इसमें आप टूथपिक या फोक से चारों साइड में इसे आप होल कर लें। इससे क्या होगा कि हमारा मसाला अंदर तक जाएगा, हमारा आलू फीका नहीं लगेगा, क्योंकि ये दम आलू है, ये चटपटा मसालेदार बनेगा। तो इसे हम इसी तरह से सभी आलूओं को फोक कर लेंगे हम। इस तरह से आप आलू को बॉईल कर लें और बना लें। छोटे आलू नहीं हो तो बड़े आलू को भी आप बॉईल करके चार पीस में कट लगा के कर सकते हैं। अब हम बनाएँगे यहाँ मसाला। यहाँ चार चम्मच दही है और दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालना है हमें। ये बिल्कुल रेड कलर का होता है। और इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गोल मिर्च का पाउडर डालना है और उसे दही में अच्छी तरह से फेंट लेना है। और अच्छी तरह से फेंट करके हम इसे साइड में रख लेंगे। अब हम आलूओं को फ्राई करेंगे। तो सभी आलूओं को हम यहाँ डीप फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से सभी आलूओं को हम यहाँ फ्राई करके निकालेंगे। गोल्डन होना चाहिए अच्छी तरह से ये, तभी इसका टेस्ट है जो अच्छा आएगा। आलू दम तो बहुत तरह से बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। जब कुछ सब्ज़ी घर में ना हो, आलू हो, तो आलू का एक अलग है, आलू दम बना दीजिए, बच्चों को, बड़ों को, सबों को बहुत पसंद आता है। तो इस तरह से हम आलू को अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई कर लिए हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे सभी आलूओं को अच्छी तरह से। इसके बाद एक मसाला और तैयार करना है, प्याज, लहसुन, अदरक का, टमाटर का पेस्ट। तो उसे हम अच्छी तरह से सारे आलूओं को निकालने के बाद, तेल अभी बहुत ज़्यादा है तो कुछ तेल को हम कम कर लेंगे और एक चम्मच तेल में हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो तीन लाल मिर्च, एक दो तेज़पत्ता, छोटी इलायची दो, लौंग दो, दालचीनी का स्टिक एक। तो इस तरह से हम तेल में डाल देंगे और इसके बाद लहसुन की कलियाँ हैं उसे भी डाल देंगे। साथ में प्याज है, एक बड़ा प्याज, उसे भी रफली चॉप कर लेना है क्योंकि इसका हमें बनाना है एक पेस्ट। तो इस तरह से प्याज को हमें भून लेना है एक मिनट। भूनने के बाद इसमें हम अदरक का एक इंच का टुकड़ा इसे भी कट करके डाल देंगे और साथ में प्याज के साथ इसे भुनेंगे। और एक टमाटर हमें डाल देना है, बड़े साइज़ का हो तो एक, छोटा हो तो दो। इसे भी हम रफली चॉप करके डाल लेंगे और इसके साथ भूनेंगे। इसमें अब हल्का सा नमक डालेंगे ताकि हमारा जो प्याज और टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाए। इस तरह से अब हमें एक से डेढ़ मिनट और पकाना है। अब इसे ठंडा करके हम इसे मिक्सी में पीस लेंगे। अब इसी तेल में हम एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी या मक्खन से ये आलू दम बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब ये प्याज टमाटर का जो है प्यूरी, उसे हम अच्छी तरह से छान लेंगे क्योंकि इसमें गरम मसाला, खड़ा गरम मसाला वगैरह है, अच्छी तरह से निकल जाएगा। और दही वाले जो मसाले हैं उसे भी हम डाल देंगे इसी वक्त और इसे हम दोनों मिला करके इसका हम मसाला तैयार करेंगे और इसे भूनेंगे हम। मीडियम फ्लेम में इसका हमें मसाला पकाना है। दही मसाला सब है अच्छी तरह से, इसकी भुनाई अच्छी तरह से होनी चाहिए। तो तीन से चार मिनट तक इसे भुनेंगे हम और इसके बाद हम आधा कटोरी पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से फिर पकाएंगे क्योंकि इसमें हम आलू को डालना है। तो इस तरह से हम इसके ग्रेवी को तैयार करेंगे। हमें कलर चाहिए बाज़ार जैसा, तो इसमें हम फूड कलर डाल देंगे थोड़ा सा, दो चुटकी। इससे इसका कलर थोड़ा और अच्छा आ जाएगा। तो ये हमारा ग्रेवी बन करके रेडी है। तो अब इसमें हम एक चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया और एक चम्मच कसूरी मेथी। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब ये हमारा जो रस है, ग्रेवी जो है गाढ़ा होने लगा है।
अब इसमें हम आलू डाल देंगे। फ्राई किया हुआ जो आलू है उसे हम डाल देंगे। अब आलू डाल करके इसे हम कम से कम पाँच मिनट तक पकने देंगे। इसी ग्रेवी में हमारा आलू है जो अच्छी तरह से पक जाएगा। और इस तरह से ये रेडी हो गया है। हाँ, इसमें नमक डालेंगे सबसे अंतिम में। ऐसे तीन से चार मिनट तक और पकाएंगे। ज़्यादा ग्रेवी वाला ये आलू दम नहीं अच्छा लगता है, तो ये लटपट होना चाहिए। तो इस तरह से अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये बन गया है kashmiri dum aloo। तो इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। ये रोटी पराठा पूड़ी के साथ बहुत ही अच्छा लगने वाला है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।